ओम शांति। आज दिनांक 23 जनवरी 2023 बाबा ने महावाक्य में हम बच्चों को जो शिक्षाएँ दी, उनका मनन करेंगे। बाबा बोले, मीठे बच्चे, पवित्रता बिना भारत स्वर्ग बन नहीं सकता। तुम्हें श्रीमत है घर गृहस्थ में रहते, पवित्र बनो, दोनों तरफ़ तोड़ निभाओ। बाबा समझाते, मीठे बच्चे, पवित्रता बिना भारत स्वर्ग बन नहीं सकता। तुम्हें श्रीमत है घर गृहस्थ में रहते, पवित्र बनो, दोनों तरफ़ तोड़ निभाओ। अर्थात पवित्रता का सागर पिता निराकार परमात्मा भारत भूमि पर अवतरित होते। भारत जो रौरव नर्क बन गया है, उसे स्वर्ग बनाते। तो बाबा कहते, पवित्रता बिना भारत स्वर्ग नहीं बन सकता। तो तुम ब्राह्मण बच्चों को श्रीमत है कि घर गृहस्थ में रहते पवित्र बनो, पवित्रता को धारण करो। पवित्र दुनिया की स्थापना हो रही है जिसमें पवित्रता मुख्य है। मैं आता ही हूँ पवित्र दुनिया स्वर्ग बनाने के लिए। तो स्वर्ग में अपवित्रता का नामो निशान नहीं होता। तो तुम बच्चों को अभी संगम पर ही पवित्रता को धारण कर पवित्र बन, पवित्र दुनिया की स्थापना में बाबा का मददगार बनना है। तो बाबा कहते, घर गृहस्थ में रहते पवित्र बनो, दोनों तरफ़ तोड़ निभाओ। तुम्हें गृहस्थ व्यवहार में भी तोड़ निभाना है और रूहानी सेवा भी करना है। तो बाबा कहते, यह तुम्हारा मर्जीवा जन्म है, तुम्हें एडॉप्ट करते हैं ब्रह्मा मुख द्वारा। तो बाबा कहते, भगवान है स्वर्ग का रचयिता, तो पवित्र दुनिया ही रचेंगे, क्योंकि पवित्रता का सागर है। तो तुम बच्चों को यहाँ गृहस्थ में कमल फूल समान रहना है। कुमारी है व कोई भी है, उनको कहा जाता है घर में रोज ज्ञान अमृत पियो। गृहस्थ में रहते ज्ञान का स्वरूप बनो, नॉलेज समझकर फिर औरों को समझाओ, दोनों तरफ़ तोड़ निभाओ। गृहस्थ व्यवहार में भी रहना है अंत तक। बाबा कहते अंत तक दोनों तरफ़ तोड़ निभाना है, रूहानी सेवा भी करते रहना है और गृहस्थ व्यवहार में भी तोड़ निभाना है।
प्रश्न किया बाबा ने, दूसरे सत्संगों व आश्रमों से यहाँ की कौन सी रस्म बिल्कुल न्यारी है? दूसरे सत्संगों व आश्रमों से यहाँ की कौन सी रस्म बिल्कुल न्यारी है? उत्तर में बाबा समझाते, उन आश्रमों में मनुष्य जाकर रहते हैं, समझते हैं संग अच्छा है, घर आदि का हंगामा नहीं है, एम ऑब्जेक्ट कुछ नहीं। परंतु यहाँ तो बाबा कहते तुम मर्जीवा बनते हो, तुम्हें घर बार नहीं छुड़ाया जाता, घर में रहे तुम्हें ज्ञान अमृत पीना है, रूहानी सेवा करनी है, यह रस्म उन सत्संगों में नहीं है। अर्थात जो भी सत्संग होते हैं, मनुष्य जिन आश्रमों में जाकर आश्रय लेते हैं, बाबा कहते वह यह समझते हैं कि संग अच्छा है, घर के हंगामे से दूर है, एम ऑब्जेक्ट भी नहीं है, सदा यह स्मृति रहती कि हम अच्छे संग में रह रहे हैं, परंतु वहां कोई लक्ष्य होता नहीं। यहां तो बाबा आकर हमें लक्ष्य देते नर से नारायण बनने का, नारी से लक्ष्मी बनने का, पतित से पावन बनने का। तो बाबा कहते तुम्हारा यह है मरजीवा जन्म, तुम पुरानी देह से, पुराने संबंधों से, सुख सुविधा के साधनों से जैसे मर जाते हो। अर्थात यह न्यारा और प्यारा बनने के लिए बाबा नया जन्म देते। तो बाबा कहते तुम लक्ष्य समान लक्षण धारण करते हो, ज्ञान अमृत पीते हो, रूहानी सेवा करते हो, यह रस्म उन सत्संगों और आश्रमों में नहीं होती। इसीलिए बाबा कहते दुनिया में तो अनेक प्रकार के सत्संग हैं जहां मनुष्य जाते हैं, कोई आश्रमों में जाकर भी रहते हैं, तो उनको ऐसे नहीं कहेंगे कि मात पिता के पास जाए जन्म लिया वह उनसे कोई वर्षा मिलता है, नहीं, सिर्फ वह सत्संग अच्छा समझते हैं। वहां घर आदि का कोई हंगामा नहीं होता, बाकी एम ऑब्जेक्ट भी कुछ नहीं है। यहां तो तुम कहते हो हम मात पिता के पास आए हैं, यह है तुम्हारा मरजीवा जन्म। वह लोग बच्चों को एडॉप्ट करते हैं तो वह जाकर उनका घर बसाता है, वहां वह रस्म बाबा कहते यहाँ यह रस्म नहीं है कि पीहर घर ससुर घर को छोड़कर यहाँ आकर बैठे, यह तो हो नहीं सकता।
यहाँ गृहस्थ में रहते तुम बच्चों को पवित्र बनना है। लक्ष्य भी है लक्ष्मी नारायण बनने का। तो बच्चों को यहाँ सर्विस भी करनी पड़े, पवित्र भी बनना पड़े। बाबा कहते तुम हो रूहानी सोशल वर्कर, यह तुम्हारा मर्जीवा जन्म है। इस जन्म में तुम ब्राह्मण से फरिश्ता, फरिश्ते से देवता बनने का पुरुषार्थ करते हो। ज्ञान अमृत पीते हो, सोशल सर्विस भी करते हो। तुम बच्चों को लक्ष्य मिलता है, लक्ष्य समान लक्षण धारण कर उसे प्राप्त कर तुम नर से नारायण बनते हो। यह रस्म और सत्संगों व आश्रमों में होती नहीं। आगे बाबा समझाते बच्चे पवित्र बनो तो पवित्र दुनिया के मालिक बनेंगे। यह बात उन्हों की बुद्धि में नहीं है। भारत पवित्र था, अभी अपवित्र है। सभी आत्माएं खुद भी चाहती हैं कि पवित्र बने। यहाँ दुख बहुत है। तुम बच्चे जानते हो कि पवित्रता बिगर भारत स्वर्ग हो नहीं सकता। नरक में है ही दुख। अब नरक तो और कोई चीज नहीं, जैसे गरुड़ पुराण में भी दिखाते हैं। विषय वेतरणी नदी है जिसमें मनुष्य गोते खाते हैं। बाबा कहते ऐसे तो कोई नदी है नहीं, सजाएं खाते हैं गर्भ जेल में। सतयुग में गर्भ जेल होता नहीं, वहां गर्भ महल होता है। इस समय सारी दुनिया जीती जागती नरक है, जहां मनुष्य दुखी, रोगी, अशांत हैं, एक दो को दुख देते रहते हैं। स्वर्ग में यह कुछ होता नहीं। अब बाप समझाते हैं, मैं तुम्हारा बेहद का बाप हूं, मैं रचयिता हूं तो जरूर स्वर्ग नई दुनिया रचूंगा। स्वर्ग के लिए आदि सनातन देवी देवता धर्म रचूंगा। कहते हैं तुम मात पिता हम बालक तेरे, तुम्हारी कृपा से सुख गनेरे। तो कल्प कल्प यह राजयोग सिखाया था ब्रह्मा द्वारा बैठ बाबा सभी शास्त्रों का आदि मध्य अंत का राज समझाते हैं। बाबा कहते बिल्कुल अनपढ़ को भी बैठ पढ़ाता हूं। तुम कहते थे ना, हे भगवान आओ, पतित पावन बाबा आया हुआ है पतितों को पावन बनाने। आगे बाबा कहते काम महाशत्रु है, क्रोध व लोभ व मोह आकर्षण नहीं होती।
इन पर जीत पाना अर्थात महावीर का काम है। देह अभिमान के बाद पहले पहले काम ही आता है। इन पर जीत पानी है। जो पवित्र हैं उनके आगे अपवित्र कामी मनुष्य नमन करते हैं, कहते हैं हम विकारी हैं, आप निर्विकारी। ऐसे नहीं कहते कि हम क्रोधी लोभी हैं। सारी बात विकार की है। बाबा कहते अब तुम बच्चों को पवित्र बन, इन विकारों पर जीत पानी है। बाबा आकर राजयोग सिखलाए, अपने संग ले जाने के लिए पावन बनाते हैं। सच्ची सच्ची गीता का सार समझाते हैं। तो बाबा कहते सतो प्रधान बनने से सतो प्रधान विश्व के मालिक बनेंगे। याद को निष्ठा कहेंगे क्या? हम आधा घंटा निष्ठा में बैठे, यह रॉन्ग है। बाप सिर्फ कहते हैं याद में रहो, सामने बैठ सिखलाने की दरकार नहीं। बेहद के बाप को बहुत लव से याद करना है, क्योंकि बहुत खजाने देते हैं। याद से खुशी का पारा चढ़ना चाहिए, अतीन्द्रिय सुख फील होना चाहिए। बाप कहते हैं तुम्हारी यह लाइफ बहुत वैल्यूबल है, इनको तंदुरुस्त रखना है। जितना जिएंगे उतना खजाना पाएंगे। खजाना पूरा तब मिलेगा जब हम सतो प्रधान बन जाएंगे। मुरली में भी बाबा कहते बल होता है, तलवार में जोहर होता है ना, तुम्हारे में भी याद का जोहर पड़े तब तलवार तीखी हो। ज्ञान में इतना जोहर नहीं, इसलिए किसको असर नहीं होता। इसीलिए बाप कहते हैं ज्ञान की तलवार में याद का जोहर हो तो तीर लगे, अच्छे बड़े बड़ों को भी तीर लगते हैं। वरदान दिया बाबा ने। वरदान में बाबा कहते अपनी सर्व विशेषताओं को कार्य में लगाकर उनका विस्तार करने वाले सिद्धि स्वरूप भाव। अपनी सर्व विशेषताओं को कार्य में लगाकर उनका विस्तार करने वाले सिद्धि स्वरूप भाव। अर्थात जो बच्चे पिता परमात्मा से प्राप्त गुण ज्ञान तथा शक्तियों को यूज करते हैं, स्वप्रति और अन्य आत्माओं के प्रति कार्य में लगाते हैं, उतना ही उनका विस्तार होता है। क्योंकि बाबा कहते मैं जो अविनाशी रतन देता हूं ये अखुट खजाने हैं, जितना यूज करते उतना बढ़ते जाते हैं। तो जितना जितना इन खजानों का यूज करेंगे अर्थात अनुभवी मूर्त बनेंगे, उतना उतना खजाने विस्तार को पाते जाएंगे और आप बच्चे सिद्धि स्वरूप बन जाएंगे।
जितना जितना अपनी विशेषताओं को मनसा सेवा व वाणी और कर्म की सेवा में लगाएंगे तो यही विशेषता विस्तार को पाती जाएंगी। सेवा में लगाना अर्थात एक बीज से अनेक फल प्रकट करना। इस श्रेष्ठ जीवन में जो जन्म सिद्ध अधिकार के रूप में विशेषताएं मिली हैं, उनको सिर्फ बीज रूप में नहीं रखो, सेवा की धरनी में डालो तो फल स्वरूप अर्थात सिद्धि स्वरूप का अनुभव करते रहेंगे। स्लोगन, विस्तार को ना देख, सार को देखो और स्वयं में समा लो, यही तीव्र पुरुषार्थ है। विस्तार को ना देख, सार को देखो और स्वयं में समा लो, यही तीव्र पुरुषार्थ है। विस्तार अर्थात ज्ञान, सार अर्थात बीज रूप। तो जितना जितना बीज रूप अर्थात पिता निराकार परमात्मा को देखेंगे, उनको याद करेंगे, उनको स्वयं में समा लेंगे, उतना उतना ज्ञान स्वरूप बनते जाएंगे, अर्थात तीव्र पुरुषार्थी बन जाएंगे। तो ये थे बाबा के महावाक्य। अच्छा, ओम शांति।